हेलो एवरीवन, सबसे पहले उन सभी बच्चों को बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशन, जिन्होंने निमसेट में बेस्ट परफॉर्मेंस दी। आप सब लोगों को इंतजार था NIMCET 2021 का पहले एग्जाम के बाद रिजल्ट का, और रिजल्ट आने के बाद Impetus Gurukul रुका हुआ था। इनफैक्ट कुछ बच्चों के मैंने कम्युनिटी पे डाले थे, पर आज रिजल्ट के साथ साथ मैं कुछ अपने मन की बात भी आपको कहना चाहूंगा। तो पहले तो आप जब Impetus Gurukul के रिजल्ट देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये क्या रिजल्ट है। ये वो रिजल्ट है जिसको देख के आप समझ सकते हैं कि Impetus Gurukul ने क्या किया इस साल। और सबसे खास बात है कि Impetus Gurukul का रिजल्ट मतलब होता है इंडिया के उन सभी बच्चों का रिजल्ट जिन्होंने इस साल बेस्ट परफॉर्मेंस दी है। क्योंकि Impetus Gurukul में किस तरह से बच्चों ने रिजल्ट दिया ये जानना बहुत जरूरी है। पिछले साल भी जब इम्पीटस का रिजल्ट आया था और मैंने सारे बच्चों के इंटरव्यू डाले तो बहुत सारे बच्चों का अलग-अलग मैसेज आया कि सर ये जो बच्चों के एक्सपीरियंस है ना, इन्होंने हमारी लाइफ में बहुत चेंज लाया। अब आप इस साल भी देखेंगे, अभी Impetus Gurukul ने सेकेंड सितंबर को अवार्ड सेरेमनी रखी है। इंडिया भर के जहां जहां के बच्चे हैं, दूर दूर के, वो सब आने वाले हैं और अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। और मैं सभी आपसे कहूंगा, आप सबसे, कि उनके एक्सपीरियंस सुनिए, क्योंकि Impetus Gurukul का रिजल्ट का मतलब क्या है वो समझना बहुत जरूरी है, और Impetus Gurukul क्या है ये भी जानना आप सबके लिए बहुत जरूरी है। हर वो बच्चा जो लगभग एमसीए की तैयारी करता है वो Impetus Gurukul से कहीं ना कहीं जुड़ा होता है। और अब तो ये बात और कंफर्म हो गई, कैसे वो मैं बताता हूं। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि ये जो आप रिजल्ट देख रहे हैं ये Impetus Gurukul के क्लासरूम बच्चों का, ऑनलाइन कोर्स के स्टूडेंट, पेनड्राइव कोर्स के स्टूडेंट, टेस्ट सीरीज के स्टूडेंट, मैजिकल कोर्स के स्टूडेंट का रिजल्ट है। और सोचिए अगर मैं इस रिजल्ट में जो केवल यूट्यूब से Impetus Gurukul के चैनल के थ्रू जुड़े हुए हैं उनका भी छाप दूंगा तो ये रिजल्ट कई गुना बढ़ जाता। अभी भी ये जो सैकड़ों बच्चे आप देखने वाले हैं और इनके इंटरव्यू सुनेंगे तो आप समझ जाएंगे, कोई कुछ भी कहे पर ये रिजल्ट जो है ना वो अपने आप में सब कुछ कहता है। हाँ, ये जरूर है कि इस बार इम्पीटस में टॉप 10 और टॉप 20 में कोई बच्चा नहीं है, पर उसके बाद लगभग हर लाइन में बच्चे हैं। पर Impetus Gurukul की एक अलग सोच है, अलग थिंकिंग है, वो मैं आपके साथ इसलिए शेयर करना चाहूंगा कि ये सब समझना जरूरी है और हर एक बच्चे के लिए जानना जरूरी है, क्योंकि मेरा ये मानना है रैंक तो एक नंबर है, नो डाउट कि अच्छी रैंक आती है तो खुशी होती है। पिछले साल जब जैसे सेवंथ एट के रैंक के बच्चे आए थे, पर इस रैंक के साथ आप बहुत सारी चीजें समझ पाएंगे। ये जो रैंक आप देख रहे हैं बच्चों की, ये कोई नॉर्मल बात नहीं है।
अलग अलग तरह के बच्चे हैं। Impetus Gurukul हर तरह के बच्चों को सपोर्ट करता है। जो बच्चा क्लासरूम ज्वाइन कर सकता है, हॉस्टल में रह के पढ़ाई करता है, वो भोपाल आ जाता है। जो नहीं आ पाता वो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर लेता है, या जहाँ नेटवर्क की प्रॉब्लम है वो पेन ड्राइव कर लेते हैं, और प्रॉब्लम है टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेते हैं, और भी प्रॉब्लम है किसी की फाइनेंशियल, वो मैजिकल कोर्स से जुड़ जाते हैं, मैजिकल टेस्ट सीरीज से जुड़ जाते हैं। और सोचिए कि वो अपने घर रह के इतना अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं, ये कितना बड़ा अचीवमेंट है इम्पीटस के लिए। ये है असली रिजल्ट, ये वो रिजल्ट है जब आप इन बच्चों के अब रेगुलर बेसिस पे एक्सपीरियंस सुनेंगे तो आप समझ पाएंगे कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने छह महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट की, कुछ ऐसे हैं जिनने पांच महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट की, कुछ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने टेस्ट सीरीज में टेस्ट पेपर्स के अच्छे एनालिसिस दिए और रिजल्ट दिया। कई लोगों की ऐसी कंडीशन नहीं थी कि वो निकल के जा सके। और आज से पहले जरूर ऐसा था कि भाई अब कोई ऑप्शन ही नहीं है, पर जब से ये डिजिटल प्लेटफॉर्म यूनिफॉर्म हुआ है, यूट्यूब हुआ है, बच्चों को कम से कम ये चॉइस मिलने लगी। Impetus Gurukul ने क्या किया है ये आप रिजल्ट देख के अच्छे से समझ रहे होंगे, पर मैं कुछ चीजें और बताना चाहूंगा। नंबर वन कि जैसे अभी कुछ और इंस्टीट्यूट के, मैंने ये थोड़ा सा रुका भी इसलिए था रिजल्ट के लिए कि मैंने सोचा एक बार पहले सबको डिक्लेयर कर देना चाहिए, क्योंकि जब Impetus Gurukul का रिजल्ट देखेंगे तो सब समझ में आ जाएगा। Impetus Gurukul का जो रिजल्ट है वो हर बच्चे का रिजल्ट है, और हर वो बच्चा जो जिसको एनआईटी मिल सकता है वो इस रिजल्ट में आपको दिख रहा होगा। और ये वो रिजल्ट है जो बच्चों ने बहुत अलग-अलग कंडीशन में रह के दिया हुआ है। ये अपने आप में एक अचीवमेंट है। और एक और खास बात मैं बोलना चाहूंगा यहां पर कि जैसे अभी किसी और एकेडमी की अवार्ड सेरेमनी हुई होगी, कुछ बच्चों ने मुझे बताया, उस अवार्ड सेरेमनी में भी सोचिए कि अवार्ड सेरेमनी थी किसी और एकेडमी की और पूरी एक घंटे अगर किसी के बारे में बोला गया या किसी की तारीफ की गई तो वो Impetus Gurukul था। इसका मतलब आप सोचिए कि Impetus Gurukul ने क्या किया है। ये इस Impetus Gurukul की असली सफलता है। बच्चे तो बच्चे, टीचर भी कितना फॉलो करते हैं और मैं क्या बोल रहा हूं और क्या कर रहा हूं वो सब चीजें सुनते हैं, इसलिए उन्होंने बहुत सारी बातें बताई होंगी, आपने सुनी भी होंगी और उसको सुन के समझ गए होंगे आप। और खुशी की बात यह है, मैंने जब ये चैनल स्टार्ट किया था, जब निमसेट के लिए सबसे स्टार्टिंग चैनल भी स्टार्ट किया, कोशिश की गई कि हर वो बच्चा जो किसी कारण से नहीं निकल पाए उसको भी पढ़ने का मौका मिले। और अब धीरे-धीरे बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल आ गए निमसेट के, जो निमसेट के लिए पढ़ा रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी होती है, बहुत सारे तो Impetus Gurukul के स्टूडेंट हैं, कई सारे तो बच्चों ने मुझसे बात की और मैंने बोला बेटा बिल्कुल आप कॉलेजेस के रिव्यू, कॉलेज की इंफॉर्मेशन, बहुत सारी चीजें हैं जो डालो।
और बहुत सारे चैनल अच्छा कर रहे हैं और मैं उन सभी को बोलूँगा कि ये बहुत अच्छी बात है। और मैं हमेशा एक ही बात बोलता हूँ स्टूडेंट से कि पढ़ो और बढ़ो। Impetus Gurukul का एक ही, एक ही थीम है, पढ़ो और बढ़ो। हर एक को पढ़ने का अधिकार है, हर एक को बढ़ने का अधिकार है। कोई बच्चा ऐसा ना हो जो फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से ना पढ़ पाए। और ये काम Impetus Gurukul ने भी किया और कई लोग और भी कर रहे हैं, बहुत ही खुशी की बात है। और वो पढ़ाने का काम कर रहे हैं। Impetus Gurukul भी चैनल ऐसे ही जिसका एक ही पर्पज है। आप इम्पीटस पे जब भी कोई वीडियो देखते होंगे, तीन तरह के वीडियो मिलते होंगे। या तो कोई नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन आती है वो बताई जाती है टाइमली, या फिर मेरे को पढ़ाने में मजा आता है मैं पढ़ाता हूं क्लास के साथ साथ उन सभी बच्चों को जो किसी भी कारण से नहीं ज्वाइन कर पाते। और यही रीजन है, आज सोचिए कि जो बच्चा केवल यूट्यूब से जुड़ा है उसका इतना अच्छा रिजल्ट आया, और जब वो मुझे फोन करता है कि सर केवल आपके जो वीडियो थे ना उन्होंने मेरी इतनी अच्छी रैंक ला दी, और ये एक तरीका आपने कोई चीज नहीं छोड़ी, जबकि यूट्यूब पे पढ़ाना कोई आसान नहीं होता ओपन प्लेटफॉर्म पे। ये असली सफलता Impetus Gurukul की। जब वो बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर कहीं ना कहीं हम लोगों को तो पता ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है, हम तो सोचते थे अपनी जगह ले लें, पर आज हमें पता है कि एमसीए में कौन से कॉलेजेस अच्छे हैं कौन से बुरे हैं। ये असली, असली सफलता Impetus Gurukul की। क्या किया है Impetus Gurukul ने, ये किया है। आज जगह जगह, पहले इम्पीटस एमसीए के लिए क्लासेस ही नहीं मिलती थी, आईआईटी की क्लास में बच्चे पढ़ते थे, पर आज जगह जगह अच्छे अच्छे टीचर्स पढ़ाने लगे। मैं हमेशा बोलता हूं जिस टीचर का समझ में आए, जिससे पढ़ के आपको खुशी मिले, पढ़ो। बस पढ़ना है, ये इंपॉर्टेंट है। आपको मुझसे पढ़ के अच्छा लगता है, आप कोर्स ज्वाइन कर लो, क्लासरूम आ जाओ, टेस्ट सीरीज कर लो। आपको किसी और से लगता है उसको करो, मिसगाइड मत हो, भटको मत। और Impetus Gurukul ने यह काम कर दिया। हर वो बच्चा जो भटक रहा था या जिसको पता ही नहीं था क्या करना है, उसको लाइन पे लाया, इसमें कोई डाउट नहीं। कई बच्चे बोलते हैं कि सर दिन में तैयारी करते हैं कहीं और, पर रात को जब कई बार टेंशन होती है, डिप्रेशन होता है, तो आपका चैनल देख लेते हैं, फिर मोटिवेट हो जाते हैं, अगले दिन से फिर लग जाते हैं। जब ये मैसेज किसी बच्चे का आता है या फोन आता है तो मुझे लगता है ये असली सफलता है, इसे बोलते हैं असली सफलता। और मैं उन सभी को भी बोलूँगा जो निमसेट के लिए पढ़ा रहे हैं, वो भी अपनी जगह अच्छा काम कर रहे हैं, और ये काम कभी बंद नहीं करना और बढ़ाना है। कम से कम वो सभी बच्चे, हर वो बच्चा जो आज आप देखें तो पिछले पांच साल से कॉम्पिटिशन का लेवल, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की संख्या चार से पांच गुनी हो गई, और ये बहुत अच्छी बात है। आईआईटी दस बारह लाख लोग देते हैं, निमसेट नहीं देते थे, पर नंबर ऑफ स्टूडेंट बढ़ने से फायदा ये होगा कि ये कोर्स बंद नहीं होगा। जैसे आईआईटी रुड़की में सबसे ज्यादा सिलेक्शन इम्पीटस से होते थे। एक आईआईटी एक ऐसा सिंगल स्टेट, सिंगल जगह थी रुड़की जहां पर एमसीए प्रोग्राम होता था, और तीस सीट्स में हर साल छह सात आठ बच्चे Impetus Gurukul के जाते थे, पर अपेयरिंग कैंडिडेट कम थे। अल्टीमेट क्या हुआ, बंद कर दिया। पर आज अवेयरनेस बढ़ने से यह फायदा हुआ कि नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ रहा है, इसीलिए आपने एक चीज नोटिस की होगी कि एनआईटी पटना जुड़ गया। हो सकता है आने वाले समय में और भी एनआईटी जुड़े। आज बीई वाला बच्चा भी एमसीए के लिए इंटरेस्ट रखता है, उसको पता है कि क्या पढ़ना है, क्या सिलेबस है। ये असली सफलता है। तो मैं आप सभी बच्चों को जिन्होंने इस साल सफलता ली है, जिन्होंने इस साल रैंक ली है और जिनको एनआईटी या कॉलेज मिलने वाला है, उन सभी को मैं ढेर सारी बधाई दूंगा और साथ में ही बोलूंगा बेटा ये स्टार्ट है, ये एंड नहीं। क्या होता है, कई बार कुछ लोगों का मानना होगा कि रैंक वन, रैंक टू या इसी पे प्रेशर देना, मेरा ये मानना नहीं। मेरा मानना है कि स्ट्रेस देके पढ़ाई करने में कई बार बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आती हैं। जैसे अगर आप सभी लोगों ने, मुझे बिल्कुल यकीन है कि थ्री इडियट देखी होगी, उस थ्री इडियट में दो चीजें थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। एक था कि एक डायलॉग आपने जरूर सुना होगा कि सर्कस में भी रिंग मास्टर हंटर से जानवर को ट्रेंड कर देता है, पर उसे वेल ट्रेंड बोलते हैं, वेल एजुकेट नहीं बोलते। दूसरी बात, जब एक बच्चे ने, आपने नोटिस किया होगा कि सुसाइड कर लिया एक प्रेशर में, मैं आपको बताता हूं Impetus Gurukul में क्या हुआ कि पहले मेरी आदत थी मैं सात बजे क्लास लेता था सुबह, और सात बजे मतलब डॉट सात बजे के बाद बच्चों को अलाउ नहीं करता था। एक बार एक बच्चे का एक्सीडेंट हो गया और उसकी पैर फ्रैक्चर हो गया, दो महीने तक उसको प्लास्टर बना रहा। मुझे इस बात का इतना दुख हुआ, मैंने एक चीज सोची कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि मेरे वजह से कोई बच्चे के साथ ये पैनिक सिचुएशन में ऐसी कोई घटना हो जाए। और मैंने उस दिन के बाद ये बोल दिया कि आप सात बजे क्लास स्टार्ट हो जाएगी और कोशिश करिए सात बजे आए, पर अगर लेट हो रहा है तो गाड़ी फास्ट मत चलाना। हो सकता है किसी और वजह से कभी एक्सीडेंट हो जाए, पर यह वजह नहीं होना चाहिए, क्योंकि मेरा हमेशा मानना है कि आप फ्री माइंड भी पढ़ सकते हो। आज ये रिजल्ट जो आप देख रहे हो, ये बच्चों ने घर पे रह के दिया, ये कितना बड़ा अचीवमेंट है। क्लासरूम में तो बहुत कम बच्चे रह गए थे क्योंकि ये लॉकडाउन वगैरह था, ये अपने आप में अचीवमेंट है। तो वो मैंने बिल्कुल क्लियर रखा कि नहीं, कभी भी बच्चों को स्ट्रेस होता है मैं बोलता हूं मुझसे बात करो, बात करोगे तो प्रॉब्लम सॉल्व होगी। कभी अपने अंदर प्रॉब्लम्स को लेके सोचते मत रहो, इतना प्रेशर भी मत लो कि उस प्रेशर में कोई कभी जीवन में गलत डिसीजन ले लो। और यही Impetus Gurukul की सफलता है कि Impetus Gurukul में एक वेल एजुकेटेड बच्चा मिलता है, उसको डर नहीं लगता जीवन में। कई बच्चे ऐसे हैं जिनकी इस बार रैंक थोड़ी बहुत पीछे हो गई, पर बोलते हैं सर कोई फर्क नहीं पड़ता, कॉलेज तो हम सबको मिलेगा ही और कॉलेज में जाने के बाद कोई मायने नहीं रखता। पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें पता है कि अब जीवन में क्या करना है, हम कभी डरेंगे नहीं, डिप्रेस नहीं होंगे, जीतना आ गया है। क्योंकि जीतना बहुत अलग चीज होती है। जीतना मतलब होता है अपने आप को अपने आप से जीतना। ऐसा जीवन कि आपके वजह से आप तो आगे बढ़ो, अपने साथ दस लोग बढ़ो। Impetus Gurukul में एक सबसे अच्छी बात जो मैंने देखी, बच्चा खुद तो पढ़ता ही है, साथ में दस लोगों को और मोटिवेट कर रहा होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, एक दूसरे से अपनी बात शेयर कर पाते हैं, ये इंपॉर्टेंट बात है। ये मैं मानता हूं कि असली सफलता क्या होती है, सक्सेस, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। और आप सभी बच्चों को ये बात मैं इसलिए बताना चाहता हूं कि आप अभी मेहनत करिए, जितनी अच्छी रैंक आए बहुत खुशी की बात है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं।
बट केवल ये सोच के पढ़ाई करना रैंक के लिए नो। मैं हमेशा बोलता हूं पढ़ाई नॉलेज के लिए करो, रैंक तो आ जाएगी। रैंक के लिए पढ़ाई करोगे तो हो सकता है रैंक आ जाए, पर आगे बहुत लंबी लंबी लड़ाइयां करनी है आपको, बहुत आगे बढ़ना है। ये तो स्टार्ट है, अभी तो जीवन में बहुत कुछ ऐसा करना है आपको जिससे आप अलग तरीके से जाने जाओ, एक अलग आपकी पहचान बने। आप, आप जिस कॉलेज में जाओ वहां आपकी एक अलग पहचान हो, एक अच्छी कंपनी में प्लेस हो। कोशिश करो, खुद तो बढ़ ही गए हो, अब और अपने लोगों को आगे निकालो। आज जो अवेयरनेस बढ़ रही है जो एमसीए को लेके, इसकी मुझे बहुत खुशी है। उस खुशी इसलिए है कि कम से कम हो सकता है आने वाले समय में अब ये कोर्स बंद नहीं होगा। नहीं तो एक समय ऐसा लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि एनआईटी से एमसीए ही बंद हो जाए, पर जब नंबर ऑफ कैंडिडेट बढ़ जाते हैं तो कोर्स बंद करना आसान नहीं होता, प्रेशर बढ़ जाता है। तो मेरा यह मानना है कि जीवन में आप ऐसे बनो कि आप हर सिचुएशन को हैंडल कर सको, ऐसे बनो कि आप अपनी बात शेयर कर सको, ऐसे रहो कि अपनी प्रॉब्लम भी बता सको और दूसरे की प्रॉब्लम सुन के सॉल्व भी कर सको। अगर आपने ये कर लिया तो ये है असली सफलता। और मैं यही बोलूंगा कि ये जो बच्चे आप देख रहे हो, ये सैकड़ों बच्चे हैं, अभी इनके इंटरव्यू जरूर सुनिएगा। इनके जब इंटरव्यू सुनोगे और इनके लाइफ के एक्सपीरियंस सुनोगे तो आप समझ पाओगे कि क्या हमें करना चाहिए और कैसे। और Impetus Gurukul ने जो अभियान चलाया है और जो लोग और भी कर रहे हैं उनको भी सैल्यूट, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि जो पढ़ा रहे हैं, जैसे मैं आपको क्या करता हूं, पढ़ा रहा हूं, पढ़ा रहा हूं या इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, मुझे नहीं पता, मैंने तो कभी भी नहीं बोला होगा किसी बच्चे को कि कोर्स ज्वाइन करना है या लाइक करो, Subscribe करो। मैं तो हमेशा ये बोलता हूं कि मेरी बात सुन के अगर समझ में आ गया एमसीए करना, तो जिस टीचर से पढ़ के अच्छा लगता है उससे पढ़ लो, आपको पढ़ाने वाले मिल जाएंगे। पर कुछ ऐसे भी होते हैं जो साल भर में एक दो वीडियो डाल देते हैं, बच्चों को मिसगाइड भी कर देते हैं, पढ़ाना नहीं होता। जैसे मैंने कोशिश की कि मैजिकल टेस्ट सीरीज में आपको पढ़ाऊं, जो मुझे लगा एक्सपेक्टेड क्वेश्चन वो निकाले, वो आपको दिए, उस तरह के कुछ क्वेश्चन आए भी। ये पेपर ऐसा था ही नहीं कि इस पेपर में कोई, कोई भी टीचर, इवन इस पेपर को छोड़ो, कोई भी पेपर में कोई टीचर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा पेपर कैसे निकाल सकता है कि वो पूरे के पूरे कॉपी हो जाए, नहीं है पॉसिबल। तो मैं अपनी तरफ से मैंने बेस्ट कोशिश की, और ऐसा भी नहीं हुआ कि वो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन केवल क्लासरूम के बच्चों को दिए, ऑनलाइन वाले बच्चों को भी दिए, इवन ओपन भी दिए। क्योंकि मेरा ये मानना है कि अगर मान लो मुझे ये पता चल जाए कहीं से कि ये दस क्वेश्चन आने वाले हैं, तो मैं ये नहीं करूंगा कि वो दस क्वेश्चन अपने बच्चों को दूं, बल्कि मैं कोशिश करूंगा दस क्वेश्चन पूरे बच्चों को मिले, जब भी तो फेयर कंपटीशन होगा, मजा तो उसी में है। पर यही चीज हर एक को लेके चल रही। तो आप सब एक Impetus Gurukul फैमिली के पार्ट हैं, और मैं चाहूंगा कि आप लोग मेहनत करो, आगे बढ़ो, कभी स्ट्रेस लेके पढ़ाई मत करो, कभी किसी चीज का स्ट्रेस मत लो। सिलेक्शन होता है well and good, good rank आती है और अच्छी बात है, पर किसी कारण से सिलेक्शन नहीं हो पाया, बाई चांस किसी कारण से रैंक नहीं आई, तो घबराना नहीं है, ये अंत नहीं है, ये तो स्टार्ट है, फिर तैयारी करेंगे, फिर मेहनत करेंगे। आज भी हम देखें तो आईआईटी के कंपेयर में निमसेट में कंपटीशन बहुत कम है।
जहां आईआईटी 10 से 12 लाख लोग देते हैं, वहां यहां पे हजारों में देते हैं। बस मुझे लगता है 25, 30, 40 हजार देते हैं, पहले तो 6-7 हजार देते थे। अभी भी कंपटीशन कम है। करीब करीब आईआईटी में अगर मैं बात करूं तो 200 में एक बच्चा ऑलमोस्ट एक या दो बच्चे होते सिलेक्ट, यहाँ पे तो रेशो अभी भी अच्छा है। तो घबराना नहीं है, ये सब तो जीवन के पार्ट हैं। इसे ऐसे लेना है कि नहीं मुझे सीखना है। मान लो अगर किसी बच्चे का सिलेक्शन नहीं हुआ तो मैं ये बात इसलिए भी बोल रहा हूं कि आप घबराइए मत। आपने ऐसा नहीं कि आपकी पढ़ाई या मेहनत बेकार जाएगी, ये पढ़ाई और मेहनत कभी बेकार जाती ही नहीं। तो जीवन में इन बातों को ध्यान रखिए। मैं आपसे एक बात और बोलूंगा कि जिन बच्चों को अभी आप देख रहे हैं, इन बच्चों के इंटरव्यू भी अब आपको देखने को मिलेंगे। इनके एक्सपीरियंस जरूर सुनिए। ये अलग-अलग जगहों के बच्चे हैं, अलग-अलग ढंग से इन्होंने प्रिपरेशन की है, अलग-अलग कंडीशन थी सबकी। कई लोगों की बहुत अलग-अलग टाइप की प्रॉब्लम थी, पर उन प्रॉब्लम्स के बाद भी इन्होंने प्रिपरेशन की और एक इतना अच्छा रिजल्ट दिया। और ये सब वो बच्चे हैं जिनको एनआईटी मिलने वाला है। तो आप सभी बच्चे जिनको एनआईटी मिलने वाला है, एक बार फिर से बहुत सारी बधाई। और उन सभी बच्चों को मैं एक बात और बोलना चाहूंगा, जिनकी बाई चांस रैंक नहीं आई, परेशान ना हो और मेहनत करिए। मेहनत का फल हमेशा मिलता है। मेहनत करो, कर्म करो, फल की चिंता मत करो। और कोई बात नहीं, इस बार हमारे पास टॉप 10 में नहीं है, 20 में नहीं है, लास्ट ईयर थे। लास्ट ईयर जब मेरे पास जो सेवंथ एट रैंक में था, उसमें एक बच्चा ऑनलाइन वाला ही था। मैं हमेशा बोलता हूं, इस बार बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, इसमें कोई डाउट नहीं। अगली बार होंगे, उसके अगली बार होंगे, पर होंगे जरूर। और जैसा ये रिजल्ट आया है Impetus Gurukul का, ये रिजल्ट हमें और बढ़ाना है। पिछले साल से बहुत अच्छा रिजल्ट है और इस साल और अच्छा मेहनत करेंगे और अच्छा रिजल्ट देंगे, पर हम अपनी अवेयरनेस, मेहनत को कम नहीं करेंगे। आप सभी बच्चों को ये रिजल्ट डेडिकेटेड है और मैं आप सभी बच्चों को ये बोलूंगा कि जीवन में कभी भी किसी चीज से परेशान नहीं होना है। बस एक चीज याद रखिए कि हमेशा एक प्रॉपर गाइडेंस में पढ़िए, अच्छे तरीके से पढ़िए, कंफ्यूज मत होइए और हमेशा वो करिए जो सही है और वो सुनिए जो सही है, तो आपको जीवन में कभी असफलता नहीं मिलेगी। All the best and congratulation once again. Thank you.